नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
जेपीएससी से 2300 से ज़्यादा पदों पर भर्तियां जल्द। Jharkhand सरकार के छह विभागों में 2300 पदों पर जल्द भर्ती होगी। यह नियुक्ति Jharkhand लोक सेवा आयोग जेपीएससी के माध्यम से होगी। नियुक्ति के लिए राज्य सरकार ने आयोग को अधिसूचना भेज दी है। ये भर्तियां बत्तीस अलग अलग पदों पर होगी। यह बहाली स्वास्थ्य विभाग, कार्मिक विभाग, नगर विकास एवं आवास विभाग, कृषि पशुपालन एवं सहकारिता विभाग, गृह कारा एवं आपदा प्रबंधन और पथ निर्माण विभाग में होगी। बता दें, कार्मिक विभाग की ओर से भेजी गई अब तक की अधिसूचना में सबसे अधिक स्वास्थ्य विभाग से संबंधित नियुक्तियां हैं। चिकित्सा पदाधिकारी के 232, आयुर्वेद चिकित्सा के 207 और होम्योपैथिक चिकित्सा पदाधिकारी के एक नर्सिंग ट्यूटर के 116 पदों के अलावा खाद्य सुरक्षा पदाधिकारी के छप्पन पदों पर नियुक्ति होगी। Jharkhand में बारिश के आसार। Jharkhand में अब गर्मी से राहत मिलने के आसार हैं। पिछले 24 घंटे के दरमियान उत्तर पूर्वी हिस्सों में हल्की बूंदाबांदी की सूचना मिली है, जबकि शेष हिस्सों में हीट वेव से भी राहत मिली है। मौसम विभाग की माने तो बारिश की स्थिति बन रही है। हालांकि किसी प्रकार के साइक्लोनिक सर्कुलेशन का असर Jharkhand में होता दिख नहीं रहा है, जिस वजह से मौसम शुष्क रहेगा और आसमान साफ रहेगा। बता दें कि पिछले 24 घंटे में राजधानी Ranchi का अधिकतम 38.2 डिग्री जबकि न्यूनतम 21 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। Jharkhand में बच्चों को स्कूल लाने के लिए बैक टू स्कूल अभियान शुरू। राज्य में स्कूलों के खुलने के बाद उन बच्चों को स्कूल लाने की भी कवायद शुरू हो रही है जो कोरोना के कारण लंबे समय तक स्कूलों के बंद रहने से स्कूल से बाहर हो गए हैं। राज्य सरकार ने इसे लेकर बैक टू स्कूल अभियान चलाने का निर्णय लिया है। एक माह का यह अभियान मंगलवार से पूरे राज्य के सरकारी स्कूल में शुरू हो गया। इस अभियान के माध्यम से प्रारंभिक स्कूलों में बच्चों की शत प्रतिशत उपस्थिति सुनिश्चित की जाएगी। ऐसा स्कूल से बाहर रह रहे बच्चों को स्कूल से जोड़कर किया जाएगा। अभियान के दौरान विद्यालय से बाहर रहने वाले बच्चों, प्रवासी परिवार के बच्चों, विशेष आवश्यकता वाले बच्चों, कोरोना से प्रभावित बच्चों आदि को शिक्षा विभाग के डहर ऐप के माध्यम से चिन्हित कर उनका नामांकन पास के स्कूलों में सुनिश्चित कराया जाएगा। साथ ही अभियान के दौरान सभी स्कूलों में आवश्यकता अनुसार रंग रोगन, कक्षाओं की मरम्मत, शौचालय एवं पेयजल की समुचित व्यवस्था आदि से संबंधित कार्य भी किए जाएंगे। नियोजन व स्थानीय नीति को लेकर जन आक्रोश रैली। बोरियो विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने मंगलवार की सुबह ग्यारह बजकर दस मिनट पर भोगनाडीह पहुंच वहां की पवित्र भूमि को नमन किया, साथ ही मिट्टी का तिलक लगाया। इसके बाद अमर शहीद सिद्धू कान्हू चांद भैरव की प्रतिमा पर माल्यार्पण व श्रद्धा सुमन अर्पित कर अपने अभियान का शुभारंभ किया।
बता दें, मौके पर भोगनाडीह में जुटे लोबिन के कार्यकर्ता व समर्थकों ने शिबू सोरेन जिंदाबाद, सिद्धू कान्हू अमर रहे के नारे लगाए। उन्होंने कहा कि Jharkhand में उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान के आधार पर नियोजन नीति लागू करना उनका मकसद है। इस मकसद को लेकर वे अभियान पर निकले हैं। पूरे राज्य में घूम घूम कर आदिवासी व मूलवासियों को जागरूक करने का काम करेंगे। मौके पर लोबिन हेम्ब्रम के साथ सिद्धू कान्हू के वंशज मंडल मुर्मू मुख्य रूप से शामिल थे। उन्होंने कहा कि राज्य गठन के 22 साल बाद भी नियोजन नीति नहीं बन पाना अफसोस की बात है। पंचायत चुनाव में नहीं होगा नोटा का विकल्प। पंचायत चुनाव में नोटा का उपयोग कर कोई भी नागरिक उम्मीदवार को वोट नहीं देने का विकल्प चुन सकता है, लेकिन Jharkhand में प्रस्तावित त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव में नोटा का विकल्प नहीं होगा। मतदाताओं को किसी न किसी उम्मीदवार को अनिवार्य रूप से वोट देना होगा। राज्य निर्वाचन आयोग ने बैलेट पेपर को लेकर उपायुक्तों को दिए निर्देश में इसका उल्लेख किया है। आयोग ने इसके साथ ही विभिन्न पदों के चुनाव में इस्तेमाल होने वाले बैलेट पेपर का रंग तथा उसमें उम्मीदवारों के नाम आदि के मुद्रण का भी निर्धारण कर दिया है। बैलेट पेपर पर काले रंग में अभ्यर्थी के नाम, चुनाव चिन्ह तथा अन्य प्रविष्टियाँ अंकित रहेंगी। पंचायत चुनाव ईवीएम की बजाय बैलेट पेपर पर होगा। आयोग ने जारी दिशा निर्देश में नामांकन की जगह तथा नामांकन शुल्क भी निर्धारित कर दिए हैं, जो पचास रुपये से पाँच सौ रुपये तक के बीच में हैं। गुमला की फुटबॉलर बेटी अष्टम उरांव के नाम से बनेगा खेल का मैदान। गुमला जिला अंतर्गत बिशुनपुर प्रखंड के गौराटोली गांव की बेटी अष्टम उरांव का राष्ट्रीय महिला फुटबॉल टीम में चयन होने के बाद डीसी सुशांत गौरव गांव पहुंचे, जहां पर उन्होंने महिला फुटबॉल खिलाड़ी अष्टम उरांव के नाम से खेल मैदान बनाने की बात कही। उन्होंने ग्रामीणों के साथ बैठक कर कहा कि अष्टम उरांव का राष्ट्रीय महिला फुटबॉल टूर्नामेंट में चयनित होना हम सभी के लिए गौरव की बात है। यहाँ की बेटी अब देश के लिए फुटबॉल खेलेगी, उससे प्रेरणा लेकर बाकी लोगों को भी आगे बढ़ने की आवश्यकता है। इस मौके पर अष्टम उरांव के पिता हीरा उरांव एवं माता तारा देवी को गुलदस्ता एवं साल भेंट कर सम्मानित करते हुए बेटी का राष्ट्रीय फुटबॉल टीम में चयनित होने पर बधाई दिया और हर संभव मदद करने का आश्वासन भी दिया। Jharkhand के कई विधायकों पर आय से अधिक संपत्ति का मामला। आय से अधिक संपत्ति के मामले में गत माह 28 मार्च को मांडर के विधायक बंधु तिर्की को सजा सुनाए जाने के बाद कोडा कैबिनेट के दो अन्य पूर्व मंत्रियों के खिलाफ ट्रायल तेज होने की उम्मीद है। सीबीआई मुख्यालय ने सीबीआई की Ranchi शाखा को यह निर्देश दिया है कि आय से अधिक संपत्ति के मामले में जो भी मामले लंबित हैं उनका जल्द ट्रायल कराए और केस निष्पादित कराए। अब उम्मीद जताई जा रही है कि बहुत जल्द ही मधु कोड़ा कैबिनेट के दो पूर्व मंत्री कमलेश सिंह और भानु प्रताप शाही के खिलाफ सीबीआई की विशेष अदालत में ट्रायल शुरू हो जाएगा।
दिल्ली में मंथन के बाद कांग्रेस ने Jharkhand में बढ़ाई सक्रियता। Jharkhand में सत्तारूढ़ गठबंधन के अहम सहयोगी दल कांग्रेस ने संगठन की मजबूती के लिए विशेष कवायद आरंभ की है। इसके तहत मंगलवार को नई दिल्ली में प्रदेश कांग्रेस प्रभारी अविनाश पांडे ने सभी विधायकों, राज्य सरकार के मंत्रियों समेत वरीय नेताओं को तलब किया था। इसमें वरीय नेताओं को अलग अलग जिलों की कमान सौंपी गई। कांग्रेस मुख्यालय के वार रूम में उन्होंने नेताओं संग घंटों मंथन के बाद निर्देश दिया कि संगठन को मजबूत करने की कमर कस ले। बैठक में संगठन को धारदार बनाने, सदस्यता अभियान एवं डिजिटल सदस्यता समेत अन्य भावी कार्यक्रमों पर भी चर्चा हुई। किसानों को धान बिक्री की दूसरी किस्त का भुगतान जल्द होगा। Jharkhand राज्य के एक लाख इकतीस हजार किसानों ने अब तक सरकार को लगभग सत्तर लाख क्विंटल धान बेचा है। इसमें से एक लाख तीन हजार किसानों को पहली किस्त की राशि का भुगतान किया जा चुका है। इन्हें न्यूनतम समर्थन मूल्य उन्नीस सौ चालीस रुपये प्रति क्विंटल की दर से पचास प्रतिशत राशि का भुगतान किया गया। अब दूसरी किस्त की राशि की भुगतान की प्रक्रिया शुरू की गई है। इसके तहत किसानों को बोनस एक सौ दस रुपये प्रति क्विंटल के साथ साथ न्यूनतम समर्थन मूल्य के 50 प्रतिशत शेष राशि का भुगतान किया जा रहा है। अब तक सरकार की ओर से अड़तीस सौ बत्तीस किसानों को धान को क्रय की पूरी राशि का भुगतान किया जा चुका है। सरकार ने धान क्रय के एवज में किसानों को पाँच सौ संतावन पॉइंट नौ दो करोड़ रुपए का भुगतान किया है। Jharkhand में कोरोना के एक नए केस मिले हैं, जबकि छह मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या 45 है। भारत में सात सौ पंचानवे नए केस मिले हैं, जबकि बारह सौ अस्सी मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या सत्ताईस हजार नौ सौ इकसठ है। पंचायत चुनाव की अधिसूचना इसी सप्ताह जारी कर दी जाएगी। Jharkhand के ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने कहा है कि Jharkhand पंचायत चुनाव 2022 की अधिसूचना इसी सप्ताह जारी कर दी जाएगी। इस संबंध में तमाम तरह की तैयारियां पूरी हो चुकी है। हर स्तर पर Jharkhand सरकार ने चुनाव कराने की तैयारी कर ली है। मंत्री आलमगीर आलम ने यह जानकारी मंगलवार को नई दिल्ली में आयोजित कांग्रेस नेताओं की बैठक में दी। Jharkhand कांग्रेस प्रभारी अविनाश पांडे ने मंगलवार को Jharkhand कांग्रेस के सभी नेताओं, विधायकों और मंत्रियों को नई दिल्ली तलब किया था। इसी बैठक में आलमगीर आलम ने यह जानकारी साझा की है। प्रभारी अविनाश पांडे ने अपने मंत्री को Jharkhand में जल्द से जल्द पंचायत चुनाव कराने की नसीहत दी। चुनाव में हो रही देरी पर उन्होंने नाराजगी भी जताई है। इस पर मंत्री आलमगीर आलम ने बताया कि इसी सप्ताह पंचायत चुनाव की सूचना जारी कर दी जाएगी।
नक्सलियों का Jharkhand बंद का असर लोहरदगा और गुमला में परिचालन ठप। नक्सली संगठन भाकपा माओवादी द्वारा Jharkhand बंद का असर देखने को मिला। लोहरदगा जिले में जहां बॉक्साइट ट्रक और लंबी दूरी की यात्री बसें नहीं चली, वहीं गुमला में भी बॉक्साइट का कारोबार ठप रहा। नक्सलियों के डर के कारण जारी प्रखंड स्थित बैंक ऑफ इंडिया भी नहीं खुले। बता दें, लोहरदगा जिले में बंद का आंशिक असर रहा। नक्सलियों के Jharkhand बंद के कारण बॉक्साइट ट्रकों का परिचालन ठप रहा। देवघर एयरपोर्ट को नगर विमानन निदेशालय से मिला क्लियरेंस। Jharkhand के देवघर एयरपोर्ट को नागर विमानन निदेशालय नई दिल्ली से क्लियरेंस मिल गया है। निदेशालय ने देवघर एयरपोर्ट की सुरक्षा के सभी मानकों पर संतुष्टि जताते हुए मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन को रिपोर्ट भेज दी है। अब जल्द निदेशालय से विधिवत रूप से एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया की देवघर यूनिट को डीजीसीए का लाइसेंस उपलब्ध करा दिया जाएगा। नगर विमानन निदेशालय ने शुरुआत में देवघर एयरपोर्ट से घरेलू विमान सेवा शुरू करने का क्लियरेंस दिया है। डीजीसीए के क्लियरेंस के अनुसार देवघर एयरपोर्ट से अभी रात्रि विमान सेवा शुरू नहीं होगी। संसाधन अधिक बढ़ने के बाद ही इंटरनेशनल फ्लाइट व 24 घंटे विमान सेवा शुरू हो पाएगी। भ्रूण लिंग जांच प्रतिबंधित की सूचना लगाने का निर्देश। राज्य के सभी अल्ट्रासाउंड केंद्रों में भ्रूण लिंग जांच न होने का नोटिस बोर्ड लगाने के निर्देश दिए गए हैं। यह भी लिखना होगा कि पीसी एंड पीएनडीटी एक्ट के तहत यह दंडनीय अपराध है। सूचना बोर्ड का आकार तीन गुना दो फीट का होगा। इस पर जांच करने वाले डॉक्टर व उनके समय का भी जिक्र होगा। स्वास्थ्य विभाग में आयोजित पीसीपीएनडीटी की बैठक के बाद सभी जिलों को इसे लागू करने को कहा गया है। रोजी रोटी को लेकर बाइक जुलूस निकाला। रोजी रोटी को लेकर निरसा में मंगलवार को बाइक जुलूस निकाला गया। रोजी रोटी को लेकर एमपीएल के हाईवा मालिक, ड्राइवर खलासी, पार्ट्स दुकान व गैरेज मिस्त्री ने खुदिया फाटक मोड़ से एमपीएल गेट तक हजारों की संख्या में बाइक जुलूस निकाला। एमपीएल में रेलवे रैक आने से 25 से तीस हजार लोग प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से बेरोजगार हो जाएंगे, जिसको लेकर यह जुलूस निकाला गया। नक्सलियों का बंद का गिरिडीह में रहा मिला जुला असर। नक्सली संगठन भाकपा माओवादी द्वारा बुलाए गए बंद का Jharkhand के गिरिडीह जिले में मिला जुला असर देखने को मिला। गिरिडीह बस स्टैंड से खुलने वाली लंबी दूरी की बसें अपने समय से खुली रही। हालांकि बंद के मद्देनजर गिरिडीह पुलिस और सीआरपीएफ के जवान Jharkhand बिहार के सीमावर्ती इलाकों में सर्च अभियान चलाते रहे। नक्सल प्रभावित पारसनाथ पहाड़ी की तराई वाले इलाकों में पुलिस की विशेष नजर है और इस इलाके में भी पुलिस का नक्सलियों के खिलाफ सर्च अभियान जारी है। आपको बता दें कि भाकपा माओवादी के केंद्रीय कमेटी सदस्य कंचन दा की गिरफ्तारी के विरोध में Jharkhand, बिहार, पश्चिम बंगाल व असम में नक्सली बंद की घोषणा की गई थी।
नक्सली सूरजनाथ खेरवार बुधवार को करेगा लोहरदगा में आत्मसमर्पण। भाकपा माओवादी संगठन का हार्डकोर नक्सली और दस्ते का सदस्य सूरजनाथ खेरवार उर्फ गुड्डू लोहरदगा पुलिस के समक्ष बुधवार को आधिकारिक रूप से आत्मसमर्पण करेगा। हालांकि सूत्रों की माने तो सूरजनाथ खेरवार ने विगत 15 मार्च 2022 को ही पुलिस के समक्ष आत्मसमर्पण कर दिया था, जिससे पुलिस लगातार पूछताछ कर सफलता का परचम लहरा रही है। सूरजनाथ खेरवार लोहरदगा जिले के पेशरार थाना क्षेत्र के बुलबुल गांव का रहने वाला है। नक्सली के पिता का नाम बाल किशोर खेरवार है। एडवोकेट एसोसिएशन के चुनाव के लिए आम सभा। Jharkhand high court advocate association के चुनाव की तैयारी शुरू हो गई है। चुनाव कराने के लिए एसोसिएशन के कमेटी ने 7 अप्रैल को आम सभा बुलाई है। आम सभा में 3 सदस्यीय कमेटी बनाई जाएगी। इसके बाद प्रस्ताव बार काउंसिल को भेजा जाएगा। कमेटी के अध्यक्ष रितु कुमार ने बताया कि कोरोना के चलते Jharkhand एडवोकेट एसोसिएशन का चुनाव नहीं हो पाया था। काउंसिल के निर्देश पर कमेटी ही अभी काम देख रही थी। अब कोरोना संक्रमण में कमी हुई है तो इसे देखते हुए 7 अप्रैल को आम सभा बुलाई गई है। शिक्षा विभाग ने राज्य खाद्य आयोग को नहीं दी रिपोर्ट। Jharkhand राज्य खाद्य आयोग ने स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग से मांगी गई रिपोर्ट नहीं मिलने पर नाराजगी जताई है। आयोग ने शिक्षा सचिव राजेश कुमार शर्मा को पत्र लिखकर निर्देश दिया है कि अगर रिपोर्ट नहीं दी गई तो आयोग सीधी कार्रवाई करेगा। Jharkhand राज्य खाद्य आयोग के अध्यक्ष हिमांशु शेखर चौधरी ने बताया कि आयोग की ओर से 2 नवंबर को शिक्षा विभाग को पत्र भेजा गया था। इसमें सितंबर 2020 से पत्र भेजने की तारीख तक स्कूली बच्चों को कुकिंग कॉस्ट की राशि, अंडा या फल देने की राशि मांगी गई थी। इसे शिक्षा विभाग ने अब तक उपलब्ध नहीं कराया है। उन्होंने स्पष्ट किया है कि आयोग के अध्यक्ष की ओर से मांगी गई जानकारी से शिक्षा विभाग अवगत कराए नहीं तो आयोग राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 के आधार पर कार्रवाई करेगा। Jharkhand के 7 जिलों के एसपी सहित 9 आईपीएस का तबादला। Jharkhand सरकार ने 7 जिलों के एसपी सहित कुल 9 आईपीएस अधिकारियों का तबादला कर दिया है। बता दें, जिन 7 जिलों के एसपी का तबादला हुआ है उनमें गोड्डा, पश्चिमी सिंहभूम, खूंटी, सिमडेगा, देवघर, लोहरदगा व जामताड़ा जिला शामिल हैं। Ranchi के एसपी सिटी सौरभ को सिमडेगा का एसपी बनाया गया है। वहीं Ranchi में एसपी सिटी के पद पर जैब छः के समादेष्टा अंशुमान कुमार को पदस्थापित किया गया है। अंशुमान कुमार 2013 बैच के आईपीएस अधिकारी हैं। फंड नहीं रहने से Ranchi के तैंतालीस हजार विद्यार्थियों की छात्रवृत्ति रुकी। राजधानी में पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप के लिए चयनित तैंतालीस हजार विद्यार्थियों का पैसा अधर में लटक गया है। भुगतान के लिए जिले में फंड उपलब्ध नहीं है।
विद्यार्थी स्कॉलरशिप का पैसा न आने की शिकायत कई बार जिला कल्याण कार्यालय में कर चुके हैं, लेकिन विभाग फंड का रोना रो रही है। मालूम हो कि एक लाख ग्यारह हज़ार नौ सौ छियासी छात्रों को स्कॉलरशिप के लिए जिला स्तरीय अनुमोदन समिति का अनुमोदन मिल चुका है। इसमें उनहत्तर हज़ार दो सौ इक्यावन को स्कॉलरशिप का भुगतान कर दिया गया है, लेकिन तैंतालीस हज़ार विद्यार्थियों को पैसा नहीं मिल रहा है। रिम्स में अल्ट्रासाउंड, एमआरआई और सीटी स्कैन मशीन खराब। राज्य के सबसे बड़े अस्पताल रिम्स में मरीजों को रेडियोलॉजी जांच की सुविधा सही से नहीं मिल पा रही है। रिम्स में वर्तमान में मरीजों को न तो एमआरआई की सुविधा सही से मिल पा रही है, न सीटी स्कैन हो पा रहा है और न ही अल्ट्रासाउंड हो पा रहा है। बता दें, इसका सीधा नुकसान आयुष्मान भारत योजना के तहत भर्ती मरीजों को हो रहा है। रिम्स की मशीनें सही होने से इन्हें सभी तरह की जांच निःशुल्क मिल पाती, पर अब इन्हें बाहर के केंद्र में पैसा देकर जांच कराना पड़ रहा है। कई मरीज पैसे के अभाव में जांच भी नहीं करा रहे। डॉक्टर अर्चना मौत के विरोध में निकाला कैंडल मार्च। डॉक्टर अर्चना की मौत के विरोध में मंगलवार को डॉक्टर वाइफ एसोसिएशन ने आईएमए से लेकर करमटोली चौक तक कैंडल मार्च निकाला। इसके बाद श्रद्धांजलि दी गई। एसोसिएशन के सदस्यों ने कहा कि कोई भी चिकित्सक मरीज की हत्या नहीं करता, बल्कि पूरी जिंदगी पढ़ाई कर मरीज की जान बचाने की कोशिश करता है। समाज में इस तरह की घटनाओं से महिला चिकित्सकों का मनोबल टूट रहा है। प्रताड़ना से तंग आकर डॉक्टर अर्चना ने आत्महत्या कर ली। इस घटना में शामिल सभी दोषियों पर कार्रवाई की जाए। एसोसिएशन की विनीता शरण ने कहा कि डॉक्टर इसलिए पढ़ाई करता है ताकि वह मरीजों की जान बचा सके, कोई हत्या करने के लिए डॉक्टर नहीं बनता। Jharkhand में पुलिस का खुफिया तंत्र फेल, दीपक प्रकाश। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष राज्यसभा सांसद दीपक प्रकाश ने Jharkhand पुलिस की कार्यशैली पर सवाल उठाया है। उन्होंने कहा कि Hemant सरकार में पुलिस का खुफिया तंत्र फेल हो चुका है। पुलिस काम करने से कहीं ज़्यादा वसूली में व्यस्त है। पुलिस जनता को न्याय दिलाने के बजाय उलझाने में मस्त है। दीपक ने कोलकाता एसटीएफ द्वारा dumka जिले से गिरफ्तारी पर Jharkhand पुलिस के खुफिया तंत्र पर सवाल उठाते हुए कहा कि कोलकाता पुलिस Jharkhand में छापेमारी कर अपराधियों को गिरफ्तार कर रही है, लेकिन Jharkhand पुलिस को इसकी भनक तक नहीं है। चौदह अप्रैल को जेल भरो आंदोलन, आजसू कार्यकर्ता। आगामी चौदह अप्रैल को आजसू द्वारा जेल भरो आंदोलन चलाया जाएगा। इन दिन पार्टी कार्यकर्ता गिरफ्तारी देंगे। इस कार्यक्रम का आयोजन भारत रत्न भीमराव अंबेडकर की जयंती पर किया गया है। कार्यकर्ता को लेकर मंगलवार को आजसू पार्टी गढ़वा जिला कमेटी की बैठक हुई, जिसमें कार्यक्रम को सफल बनाने की रणनीति बनाई गई। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.